जिगरा मूवी का टीजर ट्रेलर रिलीज होने के बाद से ही सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है। आलिया भट्ट और वेदांग रैना की जोड़ी ने धूम मचा दी है। ट्रेलर देखकर फैंस की उत्सुकता और उत्साह दोनों ही बढ़ गया है। वहीं वेदांग रैना ने न सिर्फ अपनी दमदार परफॉर्मेंस से बल्कि अपनी आवाज़ से भी दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर दिया है। आलिया भट्ट ने फिल्म का टीजर ट्रेलर वीडियो जारी किए हैं। वीडियो को शुरुआत आलिया भट्ट रेस्टोरेंट में बैठकर किसी के साथ अपने भाई और जिंदगी के बारे में कहानी साझा कर रही हैं। वीडियो में वह कहती सुनाई देती हैं कि उनके पास बहुत कम समय है और उन्हें बहुत कुछ करना है। फिर जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ता है, वेदांग रैना को गिरफ्तार किया जाता है और आलिया भट्ट उसे छुड़ाने की कोशिश करती हैं। इस मिशन में उनकी मदद मनोज पाहवा और राहुल रविंद्रन करते हैं। आलिया भट्ट गुंडों का सामना करने के लिए खुद को तैयार करती है और उनसे लड़ती भी हैं। टीजर में आलिया भट्ट और वेदांग रैना के बीच भाई बहन का रिश्ता दिखाया गया है और बैकग्राउंड में फूलों का तारों का गाना बज रहा है। वेदांग रैना ने फूलों का तारों का गाना का नया वर्जन गाए हैं। यह गाना जिगरा मूवी की थीम को खूबसूरती के साथ प्रस्तुत करता है। गीत गाने के मौके मिलने पर अपनी उत्सुकता को जाहिर करते हुए वेदांग रैना ने अपनी टीम द्वारा साझा किए गए एक प्रेस नोट में कहे कि जिगरा मूवी के लिए फूलों का तारों का गाना गाना मेरे लिए कभी न भूलने वाला अनुभव था। संगीत हमेशा मेरे जीवन का एक बड़ा हिस्सा रहा है। जब निर्माताओं ने सोशल मीडिया पर मेरे कुछ गाने को देखा तो उन्हें लगा कि यह इस फिल्म के लिए सही होगा। मैं रोमांचित हूँ कि मुझे इस खूबसूरत गीत को गाने का अवसर मिला, खासकर तब जब से यह टीजर के मूड को सेट करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। आपको बता दें कि जिगरा मूवी वेदांग रैना की दूसरी फिल्म है। पिछले साल वेदांग रैना ने जोया अख्तर की फिल्म the Archies से डेब्यू किए थे। वासन बाला द्वारा निर्देशित फिल्म जिगरा को दर्शक 11 अक्टूबर 2024 को सिनेमा घरों में देख सकते हैं। फिल्म को लेकर फैंस में काफ़ी उत्सुकता देखने को मिल रहा है। तो आप लोग comment करके बताइए कि आप लोग जिगरा मूवी के लिए कितना ज़्यादा एक्साइटेड हैं।
तो चलिए अब हम आप लोगों से विदा लेना चाहते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटे को प्रेस कर दीजिएगा और हमसे जुड़े रहने के लिए Instagram को भी फॉलो कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।